नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UPSSSC PET 2023 result संशोधित आंसर की और साथ में कुछ अन्य भर्तियों के रिजल्ट को लेकर के बात करेंगे। UPSSSC PET 2023 से पहली बार आपको ऐसा देखने को मिल सकता है कि आयोग की तरफ से संशोधित आंसर की और रिजल्ट लगभग एक साथ देखने को मिल जाए, और अगर ये ट्रेंड होता है तो फिर आगे भी आपको दूसरी भर्तियों में भी चीज़ें इसी तरह से देखने को मिल सकती हैं कि संशोधित आंसर की और उसके तुरंत बाद आपको रिजल्ट देखने को मिल जाए, या तो दोनों के बीच में बहुत कम दिन का डिफरेंस हो यानी जल्दी आ जाए, या फिर हो सकता है कि दोनों चीज़ें आपको एक साथ देखने को मिलें। अगर आप सभी यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर ऑनलाइन मीडिया की माने तो यहाँ पर ये बोला गया है कि पीईटी का रिजल्ट इसी हफ्ते जारी किया जाएगा। ये चीज़ें हमने भी आप सभी को बताई थी कि इसी महीने यानी दिसंबर में ही आपको पेट का रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। फुल चांस है, हंड्रेड परसेंट चांस है। लेखपाल का रिजल्ट हो सकता है कि आपको एक दो दिन थोड़ा सा आगे देखने को मिले, यानी जो दिसंबर लास्ट तक एक्सपेक्टेड है, थर्टी फर्स्ट आप छोड़ ही दीजिए, थर्टी फर्स्ट दिसंबर हो सकता है कि जनवरी में चला जाए। जनवरी में जिस दिन आयोग खुला होगा वर्किंग डे के हिसाब से आप देखिएगा। तो फिलहाल में देखिए चांस तो अभी भी है, बट हो सकता है कि लेट हो चुकी UPSSSC आयोग है, कई भर्तियों पर एक साथ काम चल रहा है। बट अगर यहाँ पर न्यूज़पेपर की माने तो इसी हफ्ते आपको पीईटी का रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। और यही नहीं, आयोग रिजल्ट के साथ ही फाइनल आंसर की भी जारी करेंगे, यानी रिजल्ट और उसी के साथ में फाइनल आंसर की दोनों की नोटिस एक साथ देखने को मिलेगा। बाकी आप सभी को क्या लगता है आप सभी कमेंट करके जरूर बताइएगा। हमारी पूरी कोशिश होती है जो भी सही और ऑथेंटिक जानकारी मिले वही जानकारी आप सभी को हमारे चैनल के माध्यम से समय समय पर मिलती रहे। वीडियो को आप लोग प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जैसा कि अभी यहाँ पर बात कर रहे थे कि लेखपाल का रिजल्ट में भी हो सकता है थोड़ा सा आपको डिले और देखने को मिले, बट अभी भी आप मान करके चलें कि लगभग आपको विद इन वन वीक या फिर हो सकता है कि इसी महीने तीस दिसंबर तक, तीस थर्टी फर्स्ट को तो मुझे लग रहा है नहीं आना, थर्टी फर्स्ट का दिन छोड़ देते हैं, या फिर मे भी हो सकता है, क्योंकि जिस तरह से काम चल रहा है आप छुट्टियों के दिन में देखेंगे तो आयोग में काम चलता रहता है कभी-कभी कुछ भर्तियों को लेकर के, और यही चीज़ें लेखपाल भर्ती में देखने को मिली हैं। कट ऑफ को लेकर के सबसे ज़्यादा दुविधा आप सभी के मन में है, और कट ऑफ बहुत जगह से आप सभी को देखने को मिल रहा होगा। इवन आप देखेंगे बयासी से ऊपर भी कुछ लोग जा चुके हैं। फुल मार्क्स मिलने से, ऑप्शन चेंज होने से थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ा है, फुल मार्क्स मिलने से ज़्यादा फ़र्क पड़ा है, लेकिन अभी भी हमें लग रहा है कि इतनी हाई कट ऑफ नहीं जानी चाहिए। बाकी देखिए क्या होता है। जूनियर असिस्टेंट बारह सौ बासठ वैकेंसी वाले आप लोग टाइपिंग करते रहिएगा, आप लोगों को ज़्यादा समय नहीं मिलेगा टाइपिंग के लिए, और टाइपिंग की कट ऑफ बहुत हाई नहीं जाने वाली है। फाइनल कट ऑफ आप लोग पूछते रहते हैं तो फाइनल कट ऑफ भी बहुत ज़्यादा नहीं जाएगी। बहुत सारे अभ्यर्थी टाइपिंग स्किप करेंगे या फिर टाइपिंग में क्वालिफाइड भी होना चाहिए, फिर आगे डीबी वगैरह होगी, उसके बाद फिर इतनी हाई कट ऑफ नहीं जाएगी। जितनी कट ऑफ टाइपिंग के लिए आपको देखने को मिलेगा उससे लगभग पाँच छः नंबर सात नंबर अधिकतम कट ऑफ ज़्यादा देखने को मिल सकता है फाइनल मेरिट लिस्ट में।
एएसओ भर्ती वाले अभ्यर्थियों का इंतजार भी नेक्स्ट मंथ में समाप्त हो जाएगा। आपका फाइनल रिजल्ट आना है और यही नहीं, पेट 2023 से आपकी एक नई भर्ती की भी उम्मीद है कि नई भर्ती भी देखने को मिले। वीडियो 2018 री एग्जाम भर्ती को लेकर के चीज़ें कंफर्म नहीं हो पा रही। मैं आपको कोई भी चीज़ें अनुमान से नहीं बताना चाहता हूँ, लेकिन अभी भी यहाँ पर कंफर्म नहीं हो पा रहा, क्लियर नहीं हो पा रहा कि आपका रिजल्ट कब तक आयोग दे देंगे। शासन से क्या निर्देश मिलेगा या शासन से क्या निर्देश मिला है, ये सब चीज़ें बिल्कुल अच्छे से पता नहीं चल पाती हैं। बट यहाँ पर थोड़ा सा डिले हो रहा है, आप लोग परेशान भी हो रहे हैं। बट आप सभी कोशिश करते रहें, आपकी भर्ती पुरानी भर्ती है और सरकार आपकी भर्ती को ज़रूर पूरा करना चाहेंगे। कम से कम ये पुरानी भर्तियाँ हैं, कम से कम इनको तो पूरा कर दिया जाए। तो अभी आपका डीवी के लिए रिजल्ट आना है। उम्मीद तो बहुत ज़्यादा है कि आपका रिजल्ट जल्दी देखने को मिल जाए, क्योंकि एक बार आगे जब फिर कुछ एग्जाम्स होने लगेंगे पुरानी भर्तियों के या फिर नई भर्तियों के नोटिफिकेशन आने स्टार्ट हो जाएंगे, तो उस स्थिति में फिर आयोग और व्यस्त हो जाएंगे। फिर आप सभी जानते हैं कि नए सचिव सर भी आ जाएंगे। बट फिर भी यहाँ पर हम आप सभी से यही कहेंगे कि आप लोग कुछ भी मान करके न चलें, कोशिश अपने स्तर से आप सभी करते रहिएगा। वीडियो अभ्यर्थी, वीडियो भर्ती वाले सभी अभ्यर्थी। शेष आगे की जो भी जैसी भी जानकारी मिलेगी आप सभी को उसकी अपडेट देते रहेंगे। धन्यवाद।